So guys, आज की वीडियो सच में आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि guys, आज हम जिस सीज के बारे में बात करने वाले हैं उस सीज के बारे में जानना आपको बहुत ज़रूरी है आज हम जिस आपको इसी important वीडियो में एक play store की या android की एक hidden must trick भी बता देंगे जो बहुत सार लोग नहीं जानते, mostly लोग नहीं जानते, 95% लोग नहीं जानते होंगे permissions को पहले ही देखना, आप बहुत सारी applications इंस्टॉल करते हो अपने phone में है ना और जो आपका favorite काम है लाओ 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 वो करते हो permissions को सबसे बहुत मैं तो आपको उसके बारे में बताया है और ये बताया है कि कैसे आप application को install करने से पहले ही देख सकते हो कि ये app कौन सी permission मांग रहा है अगर unnecessary permissions मांग रहा है तो भाई उसके काम का दूसरे app download करो थाकि आप secure रहो कूल मिलाकर गाईज ये वीडियो जो है मैंने लाश में आपको एक ऐसी चीज भी दिखाई है जिसको जानने के बाद आप इस feature का use अवर शेयर करोग और उस वीडियो को apps की कैसे आपका जो है आपर data चोरी किया जाता है हम जो है खुद अपनी गलती हुई कार इंटरेट पर secure नहीं है हम at least जितना आपने आपको शेयर रख सकते है उतना तो आप रखें तो आज की वीडियो से आपको यही सब जानने को मिलेगा और रियली यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है तो इस वीडियो को आप सभी के साथ जुरूर शेयर कीजेगा है ना प्ले स्टोर में यह जो परमिशन को पहले देखने वाला फीचर है यह नहीं जानते बहुत सरी लोग तो प्लीज आप शेयर करना यह रियली बहुत इंपोर्टेंट वीडियो और लास्ट में हमने आप से कुछ ऐसी चीज़ पूछी है जो मतलब टेक्निकल टॉपिक से रेटीड है वो आपको बताना है कमेंट में आपको ऐसा लगता है कि क्या मतलब जो भी है सवाला प्रेंडे में देख लीजेगा और कमेंट करके जरूर बताईगा बिना कमेंट के मज जाईगा लाइक की कमी नहीं रहें चीए इतने इंपोर्टेंट टॉपिक के लिए भया लाइक तो बनता ही है ना लाइक कर देना ताकि हम भी थोड़ा सा खूश हो जाए और ऐसी इंपोर्टेंट वीडियोस आपके लिए लाते रहें फिर से बोल रहा हूँ शेयर जरूर करना बहुत जरूरी है काई इस्रेली बहुत जरूरी है मैं उमिद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ न कुछ जरूर सीखेंगे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो गाइज यहां पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कभी भी आपको जो है अप्लिकेशन में पर्मिशन को अलाओ अलाओ नहीं करना चाहिए सब भी लोग यही करते हैं कोई भी अप्लिकेशन जब पर्मिशन मांगता है तो यह नि सुनते कौन सी पर्मिशन मांग रहा है सीधा अलाओ कर देते हैं हमें जो है deny option भी दिया जाते हैं आपर क्यों दिया जाते है ताकि हम उसका use करें phone में जो है एक एक चीज का आपको use करना चाहिए अब यहां पर आप सबसे बहले उस application को देखो उस application के काम को देखो कि वह application काम क्या करता है है ना क्या उस application को आपके according जो वह permission मांग रहा है उसके अवशक्ता है है ना आप यहां पर उस application के काम को देखो क्योंकि बहुत सारी applications ऐसी होती है जिनको camera की जरूत नहीं होती audio की जरूत नहीं होती वह यह permissions मांगते हैं और background में आपकी बाते भी सुनते रहते हैं फिर आपका data जो यहां पर चोरी होता है इनी कारणों की वज़े से यहां पर आप secure नहीं हो है ना reasons गलतियां भी यहां पर हमारी ही होती है जिसके वह सब internet पर secure नहीं रहते हम जितना secure अपने आपको रख सकते है उतना हम रखेंगे और वो रखेंगे वीडियो देखकर हम लो कि तो आप शेयर जरूर कर देना इस वीडियो को क्योंकि बहुत important है guys तो मैं यही आपसे कहना चाहिए रहा हूं कि आप उस application को काम के देखे मलब उस application के काम को देखे कि वह application काम क्या करता है अगर आपको लगता है कि इसको यह permission देनी चाहिए तो आप दे दीजे अलाव कर दीजे नहीं तो deny button का भी use कीजिए लेकिन आज मैं आपको यह ब applications है एक application का जो use होता है उसी से related आपको multiple apps मिल जाएंगी तो आप जो है जो भी आप इंस्टॉल कर रहे हो उसके सबसे पर्मिशन चेक कीजिए बिना इंस्टॉल किए कि कौन-कौन सी पर्मिशन मों मांग रहे वो कैसे कर रहा है मैं आगे बताऊंगा और वही बहुत साल लो कब दूसरा app दीखिए उसी की काम का दूसरा app आपको प्लेश्टूर पर जरूर मिलेगा उसकी पर्मिशन दीखिए वो सही उसको इंस्टॉल कीजिए यह आपको जरूर कर रहा है जिससे कि आप काफी हद तक सिक्योर रहोगे और यह करना बहुत जरूर यह गा है इस रियल नहीं है फिर आपका फेवरेट काम आप कर सकते हो है ना कुछ लोग तो अगरी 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 भी करते रहते हैं उस पर भी वीडियो मनाएंगे हम आपके लिए और वेट कीजिए बस आप शेयर करते रहे बस चैनल को तो आप परमिशन अगर पहली देख ले तो आप लाओ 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 कर सकते हैं आपका फेवरेट काम चली हम चलते हैं प्ले स्टोर में और देखते हैं कैसी चीजिस का यूज करना है सबसे पहले आप वीडियो में लाइक करो सबसे वाला काम तो आपको यही कर रहा है तभी आप इस फीजर को एकसेस कर पाओगी मजाया कर लाओ लाइक कर रहा बनता है वीडियो में क्योंकि बहुत ही इंपोर्डेंट है तो लाइक जरूर से कर दें छले प्ले स्टोर में चलते हैं प्ले स्टोर में चलके निशाना बड़ा सगी लगा है मेरा कोई भी एप जोए मैं उठाता हूं याज से एपस पर आगया हम तो यहाँ पर तो आप इंस्टॉल ही करते होगे बस आपको रेटिंग वह रहा देखते होगे लेकिन एक चीज है जो लोग देखते थो है लेकिन उसमें और चीज नहीं देखते वो है अबाउट इस एप जी हाँ इस फीचर का यूज लोग जै सिर्फ एक ही काम करने करते हैं मैं भी वली यही करता था यहां बचाता था और बस बस एप देखा किस बारे में और इंस्टॉल कर दिया लेकिन गाईज इसी में जो है और भी चीजें अबाउट इस एप अतलब इतना ही नहीं उसमें पिताया जाता कि यह एप क्या काम करेगा उस एप से एडेटिट सब कुछ आपको पता चलता है पर रिलीज डेट क्या है लास् Solar कब वुगा है ना ज्यादा पुराना अपरेत वाला या वैसे भी से क्यूर नहीं होता है तेना क्योंकि अब देते न etrator ns developer को है ना तो यह भी आप चेक कर सकते एक हो खो चीजा आपको बता चली है आंपर है ना तो यह चोटी चोटी चीजे भी आगाइस आप में ह वर्जन वर्जन बता रहा आपको ये अक्टोबर 22nd का अपडेट हुआ चाहिए इतने इसके डाउनलोड है दस मिलियन डाउनलोड साइज ये नाइन भी है ओफर्ड बाई गूगल ललसी है ये तो सीक्योर है एकदम गूगल ललसी की दवारा ओफर्ड किया गया कोई दितत नहीं रिलीस इतने मज़े हुआ है मलब इतने टाइम पर हुआ है एप परमिशन्स सी मोर यह आगे हमारी काम की चीज इस पर आपको जाना है गाईस है ना यह चीज कोने मिलती आपको लाश्ट में ऐसी चीज पर इसलिए लोग ध्यान नी देते तो यहाँ पर है गाईस काम की चीज यह पर आपको यह पता लग जाएगा कि यह प्रमिशन्स आपसे मांग रहा है अब हम तो फो बहिए लगा सकते है अब यह गालरी गो है तो पहिर इसको ओफिच्च की प्रमिशन्स तो चैए ही हैuffed क्योंकि इसको photos access करनी है है ना वहां से हमको modify है हम खुद करेंगे delete करेंगे तो इसको storage की permission है वाके में वास्ताव में इसको storage की permission है तो भाई ये app सच है ये जूट ने बोलता है तो ये सच्चे मतलब गुनेगार निये आगे चलते हैं में सोचते क्या-क्या बोलता है या रही है गूगल सर्विस की configuration ये रीड कर सकता है क्योगल का product है background में work कर सकता है और wallpaper का पता नहीं क्या-क्या है मतलब others की permission है जो कि इसके काम की gallery आपेगी इतनी permissions ये मांग रहे है ये बोल रहा है कि आप इन में से किसी भी permissions को disable कर सकते हो settings में से इसको install करने के बाद बाकी आगे learn more हो रहा है इसके आगे आप learn more यहाँ पर इसके बारे में देख सकते हैं बस navigate अप करेंगे है ना यानि कि गैलरी को जो है काफी सच्चा secure app है और Google का एक तो ये है ना तो इसपर trust किया जा सकता है ये कुछ extra permissions नहीं मांग रहा है जो इसको need है वो ही permissions ही मांग रहा है तो मुझे Google के बहुत अच्छी बात लगती है तो इस तरह से हाँ पर आप देख सकते हो चलिए अब मैं आपको एक ऐसी चीज दिखाने जा रहा हूँ जिसको देखकर आप खुद ही समझ जाओगे कि ये feature देखना आपके लिए कितना जरूरी है वो दिखाने से पहले आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना बेल अकन को ओल पर स्रेट कर लेना ताकि आपको ऐसी वीडियोज मिलती रहे हम यहाँ पर एक एप्लिकेशन आपको सर्च करके दिखाते हैं जिसका नाम है फ्लेशलाइट चलिए उस एप्लिकेशन को सर्च करते हैं उसके बद आप से बात करते हैं यहाँ पर हमने एक एप सर्च किया है, फ्लेशलाइट वॉल्ट, यह क्या करता है, एक फ्लेशलाइट का आइकन बना देगा, यह टॉर्च होती हो और इसमें जा अपनी आउडियो वीडियो वगरा को सेव कर सकती हो, वॉल्ट है एक तरह का, बस इतना इसमें होता है, अब य यहाँ इस एड्स को प्लेश किया है, एप परमिशन में चलते हैं, यहाँ दिखाते हैं आपको कमाल, कैमरा की परमिशन यह क्यों ले रहा है बईया, टेक पिक्चर्ज एंड वीडियो यह आपकी खुद बखुद पिक्चर्ज एंड वीडियो को खेंच सकता है, और इंटर पर कहीं पर भी डाल सकता है, खुद बखुद, है ना, यानि कि यह हमारा जो एप है, यह डिटा चोरी करेगा भाईया, अब क्यूं, इस एप को क्यूं जूरत है भाईया, कैमरा की परमिशन, कि आप खुद सोचो गाईज, हाँ तो मैं जो है, जो है तरह सा हूम कर रहा था वीडियो, ओडियो, यह पिक्चर, कैमरा की परमिशन, इसका मतलब तो भाई, यह एप से क्योर नहीं है न, तो यह हमको पता चलिया, अब मैं इसी के वर्क के और अप्स देखूंगा भाईया, हम आपको क्यों देखे, आपके जैसे और भी मिल जाएंगे, यही आपको करना मैं आप से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज आप इस चीज को जरूर चेक करें, ताकि आप सुरक्षित रहे, आपका डेटा सुरक्षित रहे, क्योंकि आज कल में जो हमारा स्मार्टफोन है, उसको हम हर एक चीज के लिए स्टमाल करते हैं, बैंकिंग एप्लिकेशन हम रखते हैं भाई, तो यार, मतलब क्यों हम रिस्क लिए हैं, है ना, तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो का आप जितना हो सके उतना शेयर करें, यह वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है, और मैं उम्मिद करता हूँ कि आप इस चीज को समाझ गए होंग आपके लिए आती रहेंगी WhatsApp और Telegram गूरूप में आप लोग आप पेचे जूर सकते हों, अगर आपका कोई भी कोशन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाई बाई